चाइना को फिर से मुँह की खानी पड़ी है बिकॉज भारत का ये मेगा प्रोजेक्ट अब वो बिल्कुल रोक नहीं पाए। दरअसल भारत ने शुरू कर दिया है चीनी बॉर्डर पर बनाना देश का सबसे बड़ा हाइड्रोजन पावर प्रोजेक्ट और इससे चीन पूरी तरह से बौखला गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 20 साल से ये प्रोजेक्ट पूरा पेंडिंग में पड़ा हुआ था। 2003 में इसका कंस्ट्रक्शन शुरू किया जाना था, लेकिन काफ़ी सारे विवादों के चलते इसे स्टॉल कर दिया गया और फाइनली अब यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी अपडेट आ चुकी है कि इस साल से इसका कंस्ट्रक्शन शुरू होने जा रहा है। 2880 मेगावाट का ये पूरा प्रोजेक्ट अरुणाचल प्रदेश के दिबांग ज़िले में दिबांग नदी पर बनाया जा रहा है। ये परियोजना भारत को पानी से बड़ी मात्रा में बिजली पैदा करके देगी। लेकिन क्योंकि अब ये इतना ज़्यादा डिले हुआ था ऑलमोस्ट 20 साल, ज़ाहिर सी बात है कॉस्ट ओवररन भी हुआ होगा। एक नहीं, दो नहीं, लेकिन थ्री टाइम्स उसके ओरिजिनल कॉस्ट का पूरा कॉस्ट ओवररन हो चुका है with 2.6 billion dollar increase. Estimates द्वारा बताया जा रहा है कि अगर प्रोजेक्ट अभी शुरू हुआ तो 9 साल तो आराम से लगेंगे इसके पूरे कंप्लीशन में। अच्छी बात यह भी है कि भारत ने रिसेंटली 3.9 बिलियन डॉलर्स अप्रूव भी किए थे इस हाइड्रोजन पावर प्रोजेक्ट के लिए। बट काफ़ी क्रिटिक्स का कहना था कि इसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा हाई है, लेकिन इससे बेनिफिट काफ़ी ज़्यादा कम मिलेगा। स्पेसिफिकली हिमालयन रीजन के जितने भी प्रोजेक्ट है, काफ़ी सारे या तो पेंडिंग में पड़े हैं या डिले हो चुके हैं या फिर कैंसिल कर दिए गए हैं काफ़ी सारे रीजंस के चलते। बिकॉज़ हिमालयन रीजन इतना ज़्यादा डिजास्टर प्रोन एरिया है और हर एक प्रोजेक्ट को एक एक्स्ट्रा फोर्स मल्टीप्लायर सिस्टम से गुजारा जाता है फॉर पोटेंशियल डिजास्टर प्रोटेक्शन, जिसके चलते बट ऑब्वियसली हमारे मेगा प्रोजेक्ट्स यहाँ पर काफ़ी एक्सपेंसिव बन जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट भारत काफ़ी बड़े डैम्स भी कंस्ट्रक्ट कर रहा है near China and Pakistan border. इससे हम काफ़ी एनफ मात्रा में electricity तो जनरेट कर ही सकते हैं, साथ ही में लोकल इकोनॉमी भी इससे काफ़ी इंप्रूव होगी। सो ये भारत का तरीका है लोकल इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, स्पेशली ऐसे इलाकों में जहां चीन और पाकिस्तान जैसे पड़ोसी हमें मिले पड़े। वैसे आपको क्या लगता है कनेक्टिविटी और ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स क्या भारत को और बनाने चाहिए हमारे बॉर्डर इलाकों में? अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।